नमस्कार दोस्तों, हिंदू धर्म में अमावस्या तिथी को बहुत महत्व दिया गया है। इस दिन पित्तरों के नाम का अश्राद वा स्नान दान का कारिक्रम किया जाता है। बतादें कि आश्राद महा में 29 जून दिन बुध्वार को अमावस्या तिथी मनाई जाएगी। आश्राद महा की अमावस्या को हल हारीमी अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। क्योंकि ये अमावस्या किसानों के लिए बहुत खास मानी गई है। इस दिन क्रिशी कारे से जोड़े उपकरणों की पूजा की जाती है। माननेता है कि पित्र दोश से मुक्ती पाने के लिए अमवस्या बहुत खास होती है। तो आज हम आपको अमवस्या के दिन पित्र दोश से मुक्ती पाने के लिए कुछ चमतकारी उपाई बताएंगे, तो आईए जानते हैं। शुरू करते हैं पहले उपाई से। जोतिश शास्त्र के अनुसार आशाळ अमवस्या पर सुभा स्नान करने के बाद पित्तरों को पानी में अक्षत और काले तिल मिलाकर तरपण दे। साथी इस दिन ब्राम्हनों को भोजन, दान और दक्षणा दे। इससे पित्र प्रसंड होते हैं और पित्र दोश से मुक्ती मिलती है। दूसरा अपाई, धन धान्य में वृद्धी के लिए अमवस्या की शाम घर के इशान कोन में एक दीपक जलाएं। उसमें गाय के घी, केसर और लाल धागे वाली बत्ती का उपयोग करें। इससे धन की देवी मा लक्षमी का आशिरवात मिलता है और घर में धन धान्य की कमी कभी नहीं रहती। मान्यता के अनुसार आशाहर अमवस्या को क्रिशी उपकरणों की पूजा की जाती है। कहा जाता है कि ऐसा करने से फल का उत्पादन अच्छा होता है जिससे घर के धन धान्य में वृद्धी होती है। त्रप्त होती हैं। त्रप्त होने पर वो अपने परिवार और वंज की उन्नती के लिए आशरवात देते हैं। आगे बात करते हैं चौते उपाए की। पत्ते के कटोरे में रखकर जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से घर पर आने वाले संकट दूर होते हैं और सुक एवं सम्रिद्धी के मार्ग खुलते हैं। इसके अलावा आशार अमवस्या की सुभ़ पीपल के पेड़ की पूजा करें। पीपल के पेड़ में अमवस्या के दिन मचलियों को आटे की गोलियां खिलाएं। इस उपाय से आपको बहुत लाब होगा। आखरी उपाय के तौर पर आपको बता दें कि अगर आप पर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव रहता है जिसके करण आपके घर हमेशा कलेश का वातावरन बना रहत है तो अमवस्या पर नकारात्मक शक्तियों के प्रभाव को दूर करने के लिए एक कुत्ते को रोटी में तेल लगा कर खिलाएं। ऐसा करने से विरोधी और शत्रू दोनों का प्रभाव कम होगा। तो दोस्तों ये हैं कुछ उपाय जो आशाण अमवस्या के दिन करने से पित्र दोश से मुक्ति मिलती है वो धन धान्य में व्रिधी होती है।